Valium tablets जो होते हैं ये prescription medicine में आते हैं, यानी कि इसका इस्तेमाल सिर्फ डॉक्टर के एडवाइस और डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बाद ही किया जा सकता है। इसको डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बाद ही खरीदा और इस्तेमाल किया जा सकता है। Valium जो होता है अलग अलग स्ट्रेंथ में आता है, जैसे कि two M G, five M G and ten M G. किस तरीके का ट्रीटमेंट देना है, किस लिए इसका इस्तेमाल करना है, वो उसके हिसाब से ही इसका स्ट्रेंथ डिसाइड किया जाता है। Valium कंटेन्स Diazepam और ये एक शॉर्ट टर्म ट्रीटमेंट की तरह इस दवाई का इस्तेमाल किया जाता है। बेसिकली anxiety के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही साथ alcohol withdrawal या फिर मसल स्पैज्म है या फिर एडजंक्टिव थेरेपी के तौर पे एपिलेप्सी और सीजर्स में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये जो दवाई है बेसिकली नर्व सेल्स को रिलैक्स करती है और ब्रेन को काम करती है, शांत करती है, जिसकी वजह से जो anxiety की प्रॉब्लम है या फिर कई बारी स्लीप रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती हैं उसमें ये दवाई आराम देती है। इस दवाई को विद और विदाउट फूड लिया जा सकता है, लेकिन इस चीज़ का ध्यान रखें कि फिक्स ड्यूरेशन पे ही और जिस तरीके से आपके डॉक्टर ने एडवाइस किया उसी उसके हिसाब से फिक्स ड्यूरेशन पे ही इस दवाई का इस्तेमाल करें, ताकि जो एक कंसिस्टेंट लेवल ऑफ मेडिसिन होता है हमारे बॉडी में वो बना रहे और आपको जो बेनिफिट है इसका मैक्सिमम वो मिल सके। और बिल्कुल उसी डोज में, बिल्कुल उसी ड्यूरेशन के लिए इस्तेमाल करें जिस तरीके से आपके डॉक्टर ने इस दवाई को एडवाइस किया है। ये दवाई एक हैबिट फॉर्मिंग दवाई है, तो बिल्कुल लंबे टाइम के लिए इसको एडवाइस नहीं किया जाता है। यूजली इसको शॉर्ट टर्म ट्रीटमेंट के तौर पे ही इस्तेमाल किया जाता है, तो उतने ही ड्यूरेशन के लिए और उतने ही डोज में इसका इस्तेमाल करें। आराम मिलने के बाद सडन इसका इस दवाई को लेना बंद या फिर क्विट करना नहीं चाहिए, क्योंकि उसकी वजह से withdrawal की प्रॉब्लम हो सकती है और डिप्रेशन जैसी प्रॉब्लम या फिर नींद नहीं आना जैसी दिक्कतें या फिर और भी कुछ एक प्रॉब्लम्स हैं जो कि इस दवाई के सडन क्विट करने से हो सकती हैं। तो बिल्कुल जिस तरीके से आपके डॉक्टर बोलेंगे इस दवाई को लेने के लिए और किस तरीके से बंद करने के लिए, आपके डॉक्टर के एडवाइस के हिसाब से ही ये सारी चीज़ें फॉलो करें। तो बेसिकली इस दवाई को शॉर्ट टर्म ट्रीटमेंट के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, जैसा कि मैंने पहले बताया था, anxiety के लिए या फिर alcohol withdrawal के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, या फिर इसका इस्तेमाल हम मसल स्पैज्म की कंडीशन में या फिर एपिलेप्सी के साथ में एडजंक्टिव थेरेपी के तौर पे भी करते हैं। अगर हम शॉर्ट टर्म anxiety के बा, के बारे में बात करें कि कहाँ वहाँ पे किस तरीके से मदद करता है, तो जैसे कई बारी कुछ एक स्पेशल कंडीशंस होते हैं लाइक टू फेस इंटरव्यू और कुछ एक नई चीज़ स्टार्ट करनी है, ऐसी कंडीशन में आप कई बारी anxiety फील करते हैं, कई बारी डर सा महसूस होता है। इन सारी कंडीशंस में एज़ पर डॉक्टर्स एडवाइस अगर आपको ऐसी चीज़ों को करने में प्रॉब्लम होती है, restlessness होती है, फोकस करने में दिक्कत हो रही है, तो आप अपने डॉक्टर से बात करते हैं एंड then वो आपको अगर इस दवाई की ज़रूरत है तो एज़ पर their advice आप इस दवाई का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन मैं बार बार मेंशन कर रही हूँ कि ये शॉर्ट टर्म ट्रीटमेंट के लिए ही इस्तेमाल किया जाता है, वो भी as per your doctor's advice. और उसके बाद भी अगर आपको फोकस करने में दिक्कत हो रही है, आपको और आ, कोई और दिक्कत हो रही है, मेंटल प्रॉब्लम हो रही है, restlessness में आपको आराम नहीं मिला, तो डेफिनेटली आपको तुरंत अपने डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए।
alcohol withdrawal में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है with the help of family and counselling. इन सब के साथ में एज एन एडजंक्टिव मेडिसिन इसको यूज़ किया जाता है और इसका इफ़ेक्ट फर्स्ट डोज से ही नज़र आना शुरू हो जाता है। लेकिन ये भी सिर्फ डॉक्टर के एडवाइस के हिसाब से ही हमें लेना चाहिए, क्योंकि कहाँ पे इसकी ज़रूरत है और कहाँ पे नहीं ये सिर्फ आपके डॉक्टर बता सकते हैं और किस स्ट्रेंथ में लेना है ये भी आपके डॉक्टर ही आपको एडवाइस कर सकते हैं। कुछ एक कंडीशन में जहाँ मसल स्पैज्म होता है वहाँ पे मसल स्टिफनेस को रिलीव भी करता है ये दवाई और मसल मूवमेंट में हेल्प करता है, तो ऐसी कंडीशन में भी कई बार इस दवाई को दिया जाता है। सीजर्स के दौरान या एपिलेप्सी के दौरान जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स हमारे ब्रेन से एबनॉर्मल इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स आते हैं उनको भी कई बार देखा गया कि ये जो दवाई है Valium है ये स्लो डाउन करता है, तो ऐसी कंडीशन में भी एज एन एडजंक्टिव थेरेपी इस दवाई को यूज़ किया जाता है। और कई बार देखा गया कि इसके इस्तेमाल से जो कन्फ्यूजन जैसी प्रॉब्लम है, restlessness है या जर्किंग मूवमेंट्स हैं, ऐसी कंडीशन में भी आराम मिलता है। तो as per your doctor's advice इस दवाई का भी इस्तेमाल करते हैं एज एन एडजंक्टिव थेरेपी और सीजर्स और एपिलेप्सी के दौरान। इस दवाई के कई तरीके के साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं जो कि विद टाइम अपने आप ठीक हो जाते हैं, जैसे कि ड्राउजीनेस है या फिर मसल वीकनेस है या फिर जो थोड़ा सा कोऑर्डिनेशन में प्रॉब्लम हो सकती है या फिर थकान जैसी प्रॉब्लम भी हो सकती है जो कि विद टाइम ठीक हो जाते हैं, सबसाइड हो जाते हैं। लेकिन अगर इस दवाई के लेने के बाद आपको प्रॉब्लम हो रही है, फोकस करने में दिक्कत हो रही है या फिर ये जो साइड इफ़ेक्ट्स मैंने बताए हैं अपने आप ये सबसाइड नहीं हो रहे हैं कुछ टाइम के बाद, तो आपको अपने डॉक्टर को कंसल्ट करने की ज़रूरत है। मैं बार बार कह रही हूँ कि ये दवाई हैबिट फॉर्मिंग दवाई होती है, ये सिर्फ prescription medicine है और शॉर्ट टर्म ट्रीटमेंट के लिए ही इसका इस्तेमाल किया जाता है, तो आप उसी हिसाब से बिल्कुल इस्तेमाल करें। और कोई भी दिक्कत अगर आपको उसके बाद भी परसिस्टेंटली बनी है तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर को बताने की ज़रूरत है। और क्योंकि ये जैसा कि मैं बताया कि ड्राउजीनेस करता है, डिजीनेस करता है, इस तरीके की दिक्कतें करता है, तो ये दवाई लेने के बाद आप कोई भी मशीनरी यूज़ ना करें, ड्राइव ना करें, अकेले कहीं नहीं जाएं। कोशिश करें कि इसको लेने के बाद आप आराम करें, क्योंकि क्योंकि ये ब्रेन सेल को काम करता है, नर्व सेल को रिलैक्स करता है, तो थोड़ा सा रिलैक्स अपनी बॉडी को ओवरऑल करने देना ज़्यादा बेटर है, रेस्ट लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। बेसिकली हमें किसी मशीनरी और ड्राइविंग में इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए। उसके अलावा और भी अगर आप कोई मेडिसिन ले रहे हैं पहले से किसी और बीमारी के लिए, उसके बारे में अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं। साथ ही साथ अगर कोई और मेडिकल अंडरलाइन कंडीशन है जिसके लिए आप दवाई ले रहे हैं, कोई और दिक्कत है आपके शरीर में, उसके बारे में भी अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं, ताकि और कोई ड्रग इंटरेक्शन ना हो और कोई प्रॉब्लम ना हो और कोई बीमारी है तो उसके हिसाब से इस दवाई को एडजस्ट किया जा सके। साथ ही साथ किडनी से रिलेटेड या लीवर से रिलेटेड कोई दिक्कत है उसके बारे में भी ज़रूर अपने डॉक्टर को बताएं। ब्रेस्ट फीडिंग एंड प्रेगनेंसी या फिर प्लान कर रहे कंसीव करने का, ये सारी अगर कंडीशंस भी हैं तो डेफिनेटली आपको अपने डॉक्टर को तुरंत बताना चाहिए, इन्फॉर्म करना चाहिए, ताकि आपके डॉक्टर ऑलरेडी इन्फॉर्म रहें ऐसी कंडीशंस को लेकर। तो ये सारी जानकारी थी Valium के बारे में, जो कि Diazepam होता है बेसिकली, और इसके बारे में क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स हैं, कैसे इस्तेमाल करना है, ये सारी बातें मैंने आपको बताई। एक यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि जब भी दवाई खरीदें हमेशा ध्यान रखें कि जो दवाई है वो प्रॉपर पैकेजिंग में है, उस पर एक्सपायरी डेट क्या मेंशन है उसका ध्यान ज़रूर रखें। और हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया है वहाँ से आप ओरिजिनल दवाइयाँ ऑर्डर कर सकते हैं। इसके अलावा कोई भी सुझाव है, कोई भी कमेंट है, हमारे कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर बताएं। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। धन्यवाद।